जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग tally ERP 9 में बेसिक जर्नल एंट्री करना सीखेंगे। दोस्तों आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इस तरह के एजुकेशनल वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं और आपको बेसिक लेवल का tally ERP 9 में जर्नल एंट्री करना सिखाते हैं। दोस्तों हम जर्नल एंट्री करने के लिए एक कंपनी एबीसी नाम से ऑलरेडी बना ली है tally में। कंपनी जब बन जाता है तो पहला स्क्रीन आपको कुछ इस तरह से ही दिखता है। यहाँ पे आपको कुछ समय क्वेश्चन दिखा रहा हूँ और उसका जर्नल एंट्री करके बता रहा हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन का जर्नल एंट्री करना है दोस्तों, जो क्वेश्चन है आपका स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। तो दोस्तों हर एक बिजनेस का पहला क्वेश्चन यही होता है, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, मतलब एक लाख पूंजी लगा करके हमने एक बिजनेस स्टार्ट किया तो इसका जर्नल एंट्री हम tally में कैसे करेंगे। तो tally को दोस्तों हम ऑन करते हैं और इसके एंट्री के लिए हम चले जाते हैं accounting वाउचर में, और इसका एंट्री दोस्तों रिसिप्ट वाउचर में होता है। तो रिसिप्ट वाउचर के लिए F6 प्रेस करते हैं, यहाँ से रिसिप्ट मेरा ऑन हो जाएगा। अब दोस्तों रिसिप्ट यहाँ पे ऑन हो चुका है, तो आपसे यहाँ पे पहले क्रेडिट पूछ रहा है। तो इसका जो जर्नल एंट्री आपका होगा स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश का, तो इसमें जो है कि आपका डेबिट में कैश होगा और क्रेडिट में कैपिटल होगा। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन बनाते हैं दोस्तों, पहले क्रेडिट पूछ रहा है तो हम ऑल्ट और सी बटन प्रेस करते हैं और यहीं पे लिखते हैं C A P I T A L capital. Enter करेंगे, कैपिटल का लेजर अंडर कैपिटल अकाउंट में जाएगा, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और एक्सेप्ट कर देते हैं। अब ये दोस्तों कैपिटल में कितना आपको पूंजी भरना है, तो एक लाख रुपया भरना है, मैंने एक लाख भर दिया। और डेबिट में हो जाएगा दोस्तों आपको कैश, क्योंकि आपने ये पूंजी कैश लगा करके बिजनेस स्टार्ट किया है। तो कैश डालेंगे और एक नरेशन लिखेंगे बीइंग स्टार्ट अ बिजनेस। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे नरेशन टाइप कर लिया बीइंग स्टार्ट अ बिजनेस और इंटर करके हम एक्सेप्ट कर दिए। तो ये दोस्तों एक लाख पूंजी से मेरा एक बिजनेस स्टार्ट हो चुका है। अब हम अगला क्वेश्चन का जर्नल एंट्री करेंगे जो है आपका रेंट पेड। तो दोस्तों रेंट पेड करने का जर्नल एंट्री हो जाएगा, डीआर में आपका हो जाएगा रेंट और सीआर में हो जाएगा कैश, क्योंकि हम रेंट पेड कैश के थ्रू कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम जाएंगे tally में और पेमेंट के लिए पेमेंट पे क्लिक करेंगे। पहले पूछेगा डीआर, तो ऑल्ट और सी लिखेंगे, ऑल्ट और सी करेंगे और लिखेंगे R E N T rent, enter करेंगे। इसका लेजर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में, तो यहाँ से इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस पे क्लिक करेंगे, फिर इंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। रेंट पेड करना है दोस्तों पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार अमाउंट लेते हैं और ये पेमेंट हम कैश कर रहे हैं, तो यहाँ से कैश को सेलेक्ट करते हैं और एक नरेशन लिखते हैं बीइंग रेंट पेड। उसके बाद दोस्तों नरेशन लिखने के बाद इंटर करते हैं और एक्सेप्ट करा देते हैं। तो ये क्वेश्चन का भी जर्नल एंट्री आपका हो चुका है। अब अगला क्वेश्चन का जर्नल एंट्री करना है दोस्तों, जो है आपका cash withdraw from bank. Bank से पैसा आप निकाल रहे हैं, विड्रॉ का मतलब होता है निकालना, तो पैसा जब भी आ रहा है तो डेबिट में हो जाएगा कैश और क्रेडिट में बैंक। तो हम यहाँ से tally में जाते हैं और बैंक का एंट्री करने के लिए हम कॉन्ट्रा पे क्लिक करते हैं, कॉन्ट्रा खुलेगा। अब आपसे पहले क्रेडिट पूछ रहा है तो क्रेडिट में डालना है बैंक, तो ऑल्ट और सी करते हैं और यहाँ पे बनाते हैं बैंक का लेजर।
फिर इंटर करेंगे, बैंक अंडर जाता है आपका बैंक अकाउंट में, तो यहाँ से बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे और इंटर करके एक्सेप्ट करा देंगे। अब दोस्तों पैसा हम कितना निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे पैसा हम बीस हज़ार निकाल रहे हैं, तो टाइप करते हैं हम यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड इंटर करेंगे और ये पैसा कैश निकालना है तो डेबिट में होगा कैश और नरेशन में लिखेंगे बीइंग कैश विड्रॉ। उसके बाद दोस्तों इंटर करेंगे और इंटर करके इसको कर देंगे एक्सेप्ट। तो ये क्वेश्चन भी आपका सक्सेसफुली बन गया। अब दोस्तों अगला एंट्री करना है cash receipt from bank, bank से पैसा आप रिसिप्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपका, ये दोनों क्वेश्चंस को अलग-अलग तरीके से लिखे गए हैं, लेकिन दोनों का वर्क जो है, काम जो है वो सिमिलर है। Cash receipt from bank, bank से पैसा रिसिप्ट करे या बैंक से पैसा आप विड्रॉ करें, तो दोनों का सेम जर्नल एंट्री बनेगा दोस्तों। तो ये एंट्री आप tally में खोलिए, ये कॉन्ट्रा में ही जाएगा और सीआर में होगा बैंक, पचास हज़ार रुपया हम डालेंगे यहाँ पे और इंटर करके नीचे आएंगे, डीआर में कैश पचास हज़ार और नरेशन लिखेंगे being cash receipt from bank या बीइंग कैश विड्रॉ, फिर इंटर करके हमको एक्सेप्ट कर देंगे। अब दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपका बन चुका है। अब अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सैलरी पेड कर रहे हैं पंद्रह हज़ार रुपया, तो ये पंद्रह हज़ार पेमेंट करने का एंट्री हम tally में जाएंगे, पेमेंट पे क्लिक करेंगे, पेमेंट खुलेगा, अल्ट सी करके हम सैलरी लिखेंगे, S A L A R Y, enter करेंगे, ये अंडर जाता है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में, तो यहाँ से हम डालेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, इंटर करेंगे और एक्सेप्ट कर देते हैं। पेमेंट कितना कर रहे हैं तो पंद्रह हज़ार रुपया और ये पेमेंट कैश हो रहा है तो हम यहाँ से कैश डालेंगे और नरेशन लिखेंगे बीइंग सैलरी पेड, फिर इंटर करेंगे दोस्तों और इसको हम एक्सेप्ट करा देंगे। अब ये क्वेश्चन का भी जर्नल एंट्री बन चुका है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों परचेज ऑन गुड्स, सामान आप परचेज कर रहे हैं यानी सामान की खरीदारी कर रहे हैं पाँच हज़ार रुपया का, तो इसका जर्नल एंट्री के लिए हम tally खोलेंगे, परचेज के लिए यहाँ से परचेज खोलेंगे, परचेज खुलेगा और ये journal entry D R and C R में होगा, तो इसके लिए हम एज वाउचर पे क्लिक करेंगे तो डी आर सी आर दिख जाएगा। सप्लायर इनवॉइस नंबर में एक डालते हैं, डेट डालते हैं और क्रेडिट में हम यहाँ से डालेंगे परचेज, सॉरी क्रेडिट में हम डालेंगे कैश, तो यहाँ से हम कैश को डालते हैं, इंटर करेंगे और कितना का कर रहे हैं तो पाँच हज़ार का परचेजिंग कर रहे हैं तो पाँच हज़ार, डेबिट में अल्ट और सी करते हैं और लेजर बनाते हैं परचेज का। फिर दोस्तों इंटर करेंगे, परचेज का लेजर डालेगा परचेज अकाउंट में, तो यहाँ से परचेज अकाउंट सेलेक्ट करेंगे और इंटर करके हम एक्सेप्ट करा देंगे। अब दोस्तों इंटर करेंगे और नरेशन लिखेंगे बीइंग परचेज। उसके बाद दोस्तों हम इंटर करेंगे और इंटर करके कर देंगे हम एक्सेप्ट। अब दोस्तों परचेज का भी ट्रांजैक्शन सबका हो चुका है। अब अगला जो जर्नल एंट्री करना है आपका वो है सोल्ड ऑन गुड्स, सामान का कोई सोल्ड करना है चौदह हज़ार का, तो इसके लिए क्या करना है, फिर tally को ऑन करना है और सेल्स के लिए यहाँ से सेल्स पे क्लिक करना है, फिर यहाँ से एज वाउचर पे क्लिक करना है, रेफरेंस नंबर डालना है और यहाँ से पहले डेबिट पूछ रहा है तो डेबिट में हो जाएगा कैश और अमाउंट डालेंगे चौदह हज़ार रुपया, फिर इंटर करेंगे और क्रेडिट में अल्ट और सी करेंगे और बनाएंगे सेल्स।
फिर इंटर करेंगे, ये लेजर जाएगा अंडर सेल्स अकाउंट में, तो यहाँ से सेल्स अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे और इंटर करके कर देंगे एक्सेप्ट। उसके बाद एक नरेशन लिखेंगे बीइंग सोल्ड। उसके बाद दोस्तों इंटर करेंगे और इसको कर देंगे एक्सेप्ट। तो ये क्वेश्चन भी आपका बन गया। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एक और बनाना है आपको, परचेज द आइटम, कुछ सामान खरीदना है जिसमें माउस का 100 पीस है 400 के रेट से। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, परचेज को ऑन करना होगा। तो यहाँ से परचेज पे क्लिक करेंगे, परचेज खुल जाएगा। यहाँ से पूछेगा सप्लायर्स इनवॉइस नंबर, तो इनवॉइस नंबर दो डाल देते हैं, डेट डाल देते हैं। लेज़र यहाँ पे पार्टीज नेम का पूछेगा तो हम यहाँ से कैश डाल देते हैं और इंटर करके नीचे आएंगे। यहाँ पे परचेज का लेजर पूछेगा तो हम परचेज का लेजर डाल देते हैं। फिर यहाँ पे सामान का नाम पूछेगा तो सामान का नाम है माउस, तो अल्ट और सी करके हम नाम लिखेंगे सामान का, तो एम ओ यू एस माउस लिखे, अंडर प्राइमरी में जाएगा। और यह माउस जो बिकता है वह पीस में बिकता है, तो यूनिट्स पूछ रहा है तो यहाँ से फिर अल्ट और सी करेंगे और बनाएंगे पीस। पूरा नाम होता है पी आई सी और इंटर करके कर देंगे एक्सेप्ट, फिर इंटर, फिर इंटर। अब यहाँ पे कितना पीस खरीदना है आपको, तो 100 पीस, रेट कितना है तो 400, इंटर करेंगे और एक नरेशन लिखेंगे बीइंग परचेज। फिर दोस्तों इंटर करके और इसको कर देंगे एक्सेप्ट। तो ये परचेज का आपका ट्रांजेक्शन हो गया। अब दोस्तों आपको सेल्स का करना है तो सोल्ड ऑन गुड्स, माउस का 50 पीस बेचना है 500 के रेट से। तो सोल्ड करने के लिए फिर टैली में जाते हैं, सेल्स करने के लिए यहाँ से सेल्स पे क्लिक करेंगे, सेल्स खुलेगा, रेफरेंस नंबर डाल देते हैं, पार्टी नेम फिर से कैश डालते हैं, इंटर करके नीचे आएंगे, फिर सेल्स का लेजर डाल दिए। माउस को यहाँ माउस ऑलरेडी बन गया है तो फिर अब अल्ट सी नहीं करना है, माउस को सेलेक्ट कर लेना है। जब सेलेक्ट करेंगे दोस्तों तो यहाँ आपको बताया जाएगा कि माउस का 100 पीस अवेलेबल आपके पास है। तो माउस को डालते हैं, 50 पीस बेचना है, रेट 500 लेना है, इंटर कर देना है और नरेशन लिखना है बीइंग सोल्ड। उसके बाद दोस्तों इंटर करना है और इंटर करके कर देना है मुझे एक्सेप्ट। अब दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस आपको बन गए। अब इसमें हम लोग देख क्या क्या सकते हैं, तो अगर सारे क्वेश्चन को देखना है तो डिस्प्ले और डेबुक पे जाकर के देख लीजिए सारे क्वेश्चंस। एडिटिंग करना है तो यहीं से हो जाएगा और डिलीट भी करना है तो यहीं से हो जाएगा। अब एस्केप से बैक जाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे दोस्तों तो यहाँ से प्रॉफिट एंड लॉस दिखाएगा आपको। अभी आपको नेट लॉस दिखा रहा है दोस्तों छः हज़ार रुपये का, क्योंकि मैंने कुछ सामान चौदह हज़ार में ही बेच दिया पंद्रह हज़ार से खरीद करके। तो ये क्वेश्चन में अगर मुझे एडिटिंग करना है और कुल मिला के मुझे प्रॉफिट में लाना है तो मुझे करना क्या होगा, डिस्प्ले डे बुक, और मैंने एक सोल्ड का आइटम किया था यहाँ पे चौदह हज़ार का, ये मुझे बढ़ाना होगा। तो दोस्तों हम इसको बढ़ा करके मान लिया जाए कर देते हैं चौबीस हज़ार, इंटर करके और एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये आपका ट्रांजैक्शन बढ़ गया है।
अब दोस्तों आप जाकर के प्रॉफिट एंड लॉस चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से हम जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको नेट प्रॉफिट यहाँ पे आपको पाँच हज़ार दिखाने लगा। अब दोस्तों अल्ट एफ वन करेंगे तो यहाँ से डिटेल्स दिखाएगा। आपने परचेज किया पैंतालीस हज़ार का, आपने सामान बेचा पचास हज़ार का, आपके पास क्लोजिंग स्टॉक है बीस हज़ार का और नेट प्रॉफिट हो गया आपके पास पाँच हज़ार का। आपने कुछ एक्सपेंसेस भी कर रखा है जिसमें रेंट आपने पेड किया है पाँच हज़ार और सैलरी पेड किया है पंद्रह हज़ार। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग tally ERP 9 में जर्नल एंट्री का काम करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह का एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो आपको हमेशा मिले। फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।